Welcome to INEXT exam. आज है 16 मार्च 2023 और 16 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया गया, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। उपभोक्ता अधिकारों और जरूरतों के बारे में वैश्विक जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया गया। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और नो स्मोकिंग डे मनाया गया। 9 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया गया। 10 मार्च को सीआईएसएफ का चौवनवां स्थापना दिवस मनाया गया और 14 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस या अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस मनाया गया और 14 मार्च को ही अल्बर्ट आइंस्टाइन की जयंती भी मनाई गई। तो मार्च में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य में सबसे कम साक्षरता दर है? तो अभी शिक्षा मंत्रालय की एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बिहार में सबसे कम साक्षरता दर है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। बिहार में सिर्फ 61.8% साक्षरता दर है अभी प्रेजेंट टाइम पे, जो कि सबसे कम है। सबसे कम बिहार में है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में है, उसके बाद राजस्थान में है। अच्छा, सबसे ज्यादा कहाँ है ये आपको पता होगा। सबसे ज्यादा साक्षरता दर केरल की है, कितनी है? 94%। अब बिहार में सबसे कम है तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? राजेंद्र अर्लेकर। अच्छा, अभी राजविंदर सिंह भट्टी को बिहार के डीजीपी के रूप में नियुक्त किया गया।
गृह मंत्री अमित शाह ने बिहार के सारण में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा का अनावरण किया। बिहार सरकार ने स्कूलों में अनिवार्य खेल पीरियड और नो बैक डे शुरू करने का फैसला किया। बिहार की खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त भारत सिंगापुर अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र कहाँ संपन्न हुआ है? तो भारत सिंगापुर अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र अभी राजस्थान के जोधपुर में संपन्न हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये भारत और सिंगापुर के बीच जॉइंट एक्सरसाइज है, तो ये है सिंगापुर मैप में। सिंगापुर की कैपिटल क्या है? Singapore city. Singapore की करेंसी क्या है? Singaporean dollar. और सिंगापुर के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? हलीमा याकूब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तराखंड बना है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। उत्तराखंड सरकार ने रेशम उत्पादकों के लिए रेशम कीट बीमा शुरू किया है। अब उत्तराखंड ने शुरू किया तो यह है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। उत्तराखंड की चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अभी उत्तराखंड को देश का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा मिलेगा। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने एकल महिलाओं के लिए स्वरोजगार योजना शुरू करने की घोषणा की है। उत्तराखंड भारत का पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक स्थापित करेगा। भारत उज्बेकिस्तान प्रशिक्षण अभ्यास डस्टलिक अभी उत्तराखंड में शुरू हुआ। उत्तराखंड में नकल विरोधी कानून लागू हुआ। एम्स ऋषिकेश ने ड्रोन के जरिए तपेदिक की दवाएँ पहुँचाने का ट्रायल उत्तराखंड में पूरा किया। अच्छा, उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। उत्तराखंड में राजाजी नेशनल पार्क है। उत्तराखंड में फूलदेही त्योहार मनाया जाता है। फूलों की घाटी उत्तराखंड में है। हरेला पर्व भी उत्तराखंड में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अनुसंधान में सहयोग को मजबूत करने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो अनुसंधान में सहयोग को मजबूत करने के लिए अपने देश भारत ने स्वीडन के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब स्वीडन के साथ किया तो ये है मैप में स्वीडन। स्वीडन की कैपिटल क्या है? स्टॉकहोम। स्वीडन की करेंसी क्या है? Swedish krona. और स्वीडन के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? उल्फ क्रिस्टरसन। कौन है? उल्फ क्रिस्टरसन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका और ब्रिटेन किस देश को परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बियाँ उपलब्ध कराएँगे? तो अभी अमेरिका और ब्रिटेन ऑस्ट्रेलिया को परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बियाँ उपलब्ध कराएँगे। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ऑस्ट्रेलिया को उपलब्ध कराएँगे तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीज। ये अभी भारत आए हुए थे। अभी छिपकली की एक नई प्रजाति फायलुरस फिम्ब्रिएटस ऑस्ट्रेलिया में खोजी गई है। ऑस्ट्रेलिया का डेकन विश्वविद्यालय गिफ्ट सिटी में अपना कैंपस स्थापित करेगा। जासूसी चिंताओं को लेकर ऑस्ट्रेलिया अपने कार्यालयों से चाइनीज कैमरों को हटाएगा। ऑस्ट्रेलिया ने अपनी करेंसी से ब्रिटिश की जो इमेजेस थी उन सबको हटाने की घोषणा कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंजाबुरो ओई का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो केंजाबुरो ओई ये एक प्रतिष्ठित लेखक थे, इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था। ये जापान के एक प्रसिद्ध लेखक थे, इनको 1994 में नोबेल प्राइज मिला था। अभी 88 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये थे जापान के नोबेल पुरस्कार विजेता लेखक केंजाबुरो ओई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्विस फर्म आईक्यू एयर की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित देश कौन सा है? तो स्विस फर्म है आईक्यू एयर, इसकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग दुनिया का सबसे प्रदूषित देश है चाड। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। चाड सबसे ज्यादा प्रदूषित है, उसके बाद इराक है, उसके बाद पाकिस्तान है। अच्छा, अपना देश भारत कौन से नंबर पे है? अपना देश भारत आठवें नंबर पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम सतलुज जल विद्युत निगम का स्वतंत्र निदेशक कैसे नियुक्त किया गया? तो अभी शशिकांत जगन्नाथ बानी को भारतीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम सतलुज जल विद्युत निगम का स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी टेक महिंद्रा ने मोहित जोशी को एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट किया। से चेंजेस क्लाइमेट के भारत के राजदूत के रूप में श्रेया घोड़ावत को नियुक्त किया गया। एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन सिद्धार्थ मोहंती को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अभ्यास ला परोस के तीसरे संस्करण का आयोजन किसके द्वारा किया जा रहा है? तो एक्सरसाइज ला परोस इसके तीसरे संस्करण का आयोजन अभी अपने देश भारत के द्वारा किया जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और कहां किया जा रहा है? हिंद महासागर क्षेत्र में। अच्छा, अभी एस I P R I की रिपोर्ट आई और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2018 से 22 के बीच दुनिया का सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर अपना देश भारत बन गया है। S I P R I इसकी फुल फॉर्म मैंने आपको बताई थी, Stockholm International Peace Research Institute. अच्छा, भारत के द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र में ट्रोपेक्स 2023 अभ्यास आयोजित किया गया।
भारत ने दुनिया का पहला बाँस बैरियर लगाया है। भारत ने इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस बनाने का प्रस्ताव भी दिया है और दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर बन गया है अपना देश भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जे ट्वेंटी देशों के शिक्षा कार्य समूह की दूसरी बैठक कहाँ हुई है? तो जे ट्वेंटी देशों के शिक्षा कार्य समूह की दूसरी बैठक अभी अमृतसर में हुई है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्ट कहाँ पे हुआ था? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तीन साल की पाबंदियों के बाद किस देश ने पर्यटकों के लिए अपनी सीमाएँ खोली हैं? तो तीन साल से जो पाबंदियाँ लगी थी उन पाबंदियों की वजह से चाइना ने अपनी सीमाएँ बंद कर रखी थी, लेकिन अब चाइना ने अपनी सीमाएँ खोल दी हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब चाइना तो ये है मैप में चाइना। चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चाइना की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। चाइना के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। और चाइना की संसद में नए प्रीमियर के रूप में ली कियांग को नामित किया गया। चीन ने संचार उपग्रह जोंगसिंग 26 का प्रक्षेपण किया है। चीन ने अमेरिका में अपने दूत चिन गांग को नया विदेश मंत्री बनाया है। वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में चाइना टॉप पर रहा है। चाइना ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मेंगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार स्वतंत्रता के बाद भारत में महिला साक्षरता दर कितने प्रतिशत बढ़ी है? तो अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग स्वतंत्रता के बाद भारत में महिला साक्षरता दर 11 परसेंट बढ़ गई है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है और ये 11 परसेंट बढ़कर 77 प्रतिशत हो गई है। अच्छा, ये महिला साक्षरता दर 77 परसेंट हो गई है। पुरुष साक्षरता दर कितनी है? 84.7 परसेंट। ये दोनों आपको याद रखनी है। प्रेजेंट टाइम पे महिला साक्षरता दर 77 परसेंट है और पुरुष साक्षरता दर चौरासी पॉइंट सात प्रतिशत है। अच्छा, स्वतंत्रता के टाइम पर 11 में से सिर्फ एक महिला साक्षर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में CO2 आयात करने और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो डेनमार्क अभी कार्बन डाइऑक्साइड आयात करने और इसे समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश बना। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब डेनमार्क बना है तो ये है मैप में डेनमार्क। डेनमार्क की कैपिटल क्या है? कोपेनहेगन। डेनमार्क की करेंसी क्या है? डेनिश क्रोना। और डेनमार्क के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मेट्टे फ्रेडरिक्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे सरस्वती सम्मान 2022 के लिए चुना गया? तो अभी तमिल लेखक शिव शंकरी को सरस्वती सम्मान 2022 के लिए चुना गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
ये हैं तमिल लेखक शिव शंकरी और इन्हीं को सरस्वती सम्मान 2022 के लिए चुना गया। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहाँ खुलेगा? तो अभी जम्मू कश्मीर में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन खुलेगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में जी ट्वेंटी फूल उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.